आज की वीडियो special होने वाली है हमारे teenagers के लिए beginners के लिए और office going के लिए ये makeup tutorial बहुत ही जादा easy है आप office party के लिए या normally party makeup look के लिए इसको को carry कर सकते हैं सो आज मैं आप लोगों को detail tutorial देने वाली हूँ सो विदाउट वेसिंग चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ लेकिन उससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब कर लें मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करना ना भूलें चलते हैं वीडियो की तरफ यहां पर मैं सीटीम कर चुकी हूँ अब सबसे पहले लेंगे आई एम स्टीम का प्राइमर प्राइमर हमारे मेकप को लॉंग लास्टिंग बनाता है प्लस हमारी फाउंडेशन को बहुत ही अच्छे देखे से ग्लाइड कर देता है यह हो गया है नेक्स में आप लेरी उस टे यहां पर यह स्पॉंज दिया गया है इसका इसी की मदद से मैं इसे ब्लेंड कर रहे हूं आप और आप और आप और आपको ब्लेंडिंग अच्छे तरीके से करनी है आप इस चीज का ध्यान रखेंगे यह हो गया है नेक्स में आपर ले रही हूं लोटस हरबल्स का सब्स हरबल्स की SPF 20 फांडेशन यह लिक्विट फांडेशन है 320 मेरा शेड नमबर है और बहुत ही जादा अच्छी फांडेशन है अगर आपको लॉंग टाइम के लिए नमल कवरेज दिया फिर एक इसकी बेसिक कवरेज है लेकिन ऐसा नहीं आपके फेस पर फील होता है कि कुछ और अपने हेवी मेक अप लगाया है तो मुझे इसकी कवरेज काफी जादा अच्छी लगी तो कुछ इस तरी किसे ब्लेंड कर लेंगे हम शुगर का इब्रोडी फाइनर लिया है मैंने मेरा शेड है जरी ब्राउन और अच्छी सब पर लेंगे उसके बाद हम फिल कर कोई भी आपका जो कहीं पर जादा या कम ना लगें कुछ हिसा है किसे कोई नूट्स के हां पर ये O3 Plusन का नूट्स का नूट्स प्लस का नूट्स का नूट्स तरी अशा बीर कंसीलर है मैंने फिल किया है ये शेयर नबर 01 है मेरे पास और बहुत ही अच्छी अच्छी ये यहां पर हम कुछ इस तरीके से अगर आपके नॉर्मल फाउंडेशन है तो अगर आप एचडी कंसीलर स्टेक या कोई भी हैवी कंसीलर स्टेक ले ले लेते हैं तो उससे भी आप मैंच कर सकते हैं अपने मेकप को यहां पर अपटको से जगाईशन हैं यहां पर ब्लेंदिं के लिए एक ताकि हमारे बेसे अलग ना लगे आप तो आप तो यहां ने पर ब्यूटी ब्लेंडर का यूज कर सकते हैं नेक्स ने ले लेंगे इस सेम पाउडर अपने कॉम्पार पाउडर अच्छी तरीके से पने यहां पर रेविलुशन की न्यूट्रल्स रिलोडिट ली है मैंने इसका ट्रांजिशन शेड लिया है अच्छे दर्गिस अपने क्रीज एरिया पर लगा लेंगे और ब्लेंडिंग इसकी करते रहेंगे अंदर की तरफ तो यहां पर कुछ इससरी की से लग गया है यहां पर अब मैंने यह सिवाना कलोर्स की पैलेट ली है पेस्टिवल्स का टाइम है ग्लिटरी स्पार्कल आपको हर जगे मिलेगा तो क्यों ना आईशेडोस में भी यूज तो यहां पर मैट के साथ ग्लिटरी आईशेडोस का यूज किया है मैंने यहां सबसे पहले ब्राउन कलर लगाएंगे हम डाक ब्राउन उसके ओपर हम वाइट कलर यह वाइट क्रीमी मिक्स है इसका हम यूज करने वाले है कुछ इस सारीके सब पूरे में ही लगाएंगे को यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यूज किया और लिक्विड आई लाइनर है जिसको मैंने यूस किया है अज एक हलका सब बनाया है सबसे पहले आपको medium से लगाना होता है उसके बाद आपको corner से लगा होता है आप जितना मोटा आप उतला चाहते हैं आप उतना कर सकते हैं तो आप फुल आइस में लगाएंगे तो बहुत अच्छा लगेगा यहां पर मैंने पॉपल का मस्कारा लिया है इससे अच्छे तरीके से अपनी आयलेश पर लगा लेंगे और आप अवाइड करें क्योंकि अगर आप नॉर्मली रेडी हो रहे हैं तो हैवी लेश आपको थोड़ा सा ड्रमाटिक लुक देती है यहां पर अच्छे तरीके से अप्लाय कर लेंगे इसको और लोर लैश लाइन पर भी यह हो गया है यहां पर शुगर की मैंने 3-1 पैलेट ली है यह बहुत ही अच्छी पैलेट है यह विविड विक्ट्री 02 नंबर है मेरे पास फेस पैलेट का इसी का हम ब्रॉंजर यूज आपर ब्रॉंज के लगात सachen करेंगे इसीका हम इसी का हम हायलाइटर यूज करेंगे तो काफी अच्छा है यह और मैंने आह ब्रॉंजिंग का यूज बर्ली का यूजर यूज करेंगे ता कि हलका हलकाई चैड़ो आई मेरे फेस पर सat फी नोस की कॉन झॉर उली लिए य यह बैलेट का यूज कर रहा है यह हलका सा पिंकी पीछ कलर में है तो हम सिरफ अपने बैक एरिया पर ही लगाएंगे फ्रंट की दरफ जादा नहीं आएंगे हम कुछ हिस्ता है कैसे हाइलाइटर भी सेम बहुत ही अच्छा हाइलाइटर है इसका बहुत ही हलका सा लगाने पर बहुत अच्छा ग्लो आता है अपको और आप हाइलाइटर को हलका ही रखे अगर आप ओफिस पार्टी के लिए तयार हो रहे हैं तो क्यूंकि आपको mostly full day के लि यहाँ पर मैंने शुगर की लिप्स्टिक लिए है इसका शेड नमबर है मैद मजंटा यह जीरो थी नमबर है इसका और लिप्स्टिक के कलर्स आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं अपो जो भी सूट लगे आप लगा सकते हैं रेड हो गया आप इसकी जिगे मजंटा लगा सकते हैं आप नूद कलर भी लगा सकते है कोई सू यह हो गया है यहाँ पर अब्ल में वेट की का अब रमीक पिक्सर यूज कर सकते हैं मैं हाँ इसको सेट होने देंगे वीडियो पसंद आई होगि अगर आप लोगों कर मेरी यजीम पसंद आया है तो प्लीज इस वी कर ले प्रियस एनी ओफिशिल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तिल दिन बाय टेक क्यार नमस्ते